रूशी चिन्तन चानल मा उपासना साथना मा आज्ये आपने देवदर्षन विस्ते जोईशू देवदर्षन शामाटे करवा जोईए योग्य रिते देवदर्षन करवा थी पवित्रता अने नम्रता भरी जीवन जीवानी इच्छा थाई छे तमाम मनुष्यों प्रत्य सद्पाव अने समतानों फ्यभार थवा लागे छे आवश्यक सुचनों पेलू मनने शांत करी या शांत करवा माटे मंदीर मा प्रवेश करो विजु देवतावनी मुर्ती प्रत्य शक्षत इस्त्वर समान स्रध्धा राखो अभ्यास पेलू मनने शांत करी दर्शन करो ये वखते स्वाभाविक रूपे स्रध्धा जागे छे स्रध्धा द्वाराज पवित्रता नम्रता जिवा कुन प्राप्त थाई छे विजु देवतानी मुर्ती इश्वरनू प्रती निदित्व करे छे आथी देवदर्शन करती वखते परमात्मानू स्मरण करो स्रध्धा पुर्वत प्रणाम करो थोड़ा समय मंत्र या पग्वानना नामना मानसिक जप करो आत्मियतानो बाव राखो जेमके हुँ आपनो अंश्चु त्रीजु वदु भावनाशिल करतवयोनी याद अपावनार प्रात्ना करो आगल विवेचन खंडमा देवदर्शन सीर्षक जुओ च्वतु आ प्रात्ना साथे देवदर्शननी प्रक्रिया पूरी करो हे भगवान मने सत्बुद्धी आपो सवने सत्बुद्धी आपो सवनो भलु करो पाँच मुँ मन्दीर मा थोड़ो समय श्रधा पुर्वक शांत व्यसी रहो एना थी त्यानो सात्विक वातावरन आपनी उपर वदु सारो प्रभाव पाड़ से चट्थू बनी शकेतो मन्दीर मा कोई सेवा करया पच्छी गरे पाच्छा फरो सात्मु आप भलेने कमे तेटली व्यस्त फ्यक्ती हो परन्तु अठवाडियामा ओच्छामा ओच्छू एकवार देवदर्शन करभा अवस्च्य जाओ एना थी अंतकरर शुद्ध थाई छे अस्तु